हलो स्टूडेंट आज हम चेप्टर नंबर थर्टीन ज्यामिती रचना के बारे में देखने वाले हैं स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल प्रशना में जो है कितने प्रसना आते हैं इस चेप्टर से जो है पाँच अंक का प्रसन उच्छा जाता है इसमें तीन टाइप के प्रसन बनते हैं परिगत वृत की रचना दूसरा है अंतह वृत की रचना और तीसरा है त्रिभूज की रचना या फिर बोल सकते हैं त्रिभूज के अनुपातिक त्रिभूज की रचना अब ये तीन प्रसन में जो है चूंकि ये पाँच अंक वाला प्रसन है तो आप्सनल रहेगा इन दोनों में से कोई एक प्रसन पुछा जाएगा या तो परिगत बृत की रचना अथवा करके अंतह बृत की रचना या फिर second chance बनता है अंतह बृत की रचना अथवा करके त्रीभूज के अनुपातिक त्रीभूज की रचना यह हो सकता है first और third में से कोई तो इसमें जो है आपका परिगद वृत की रचना और अंतहवृत की रचना यदि आप दिये दोनों जो है complete कर लेते हैं तो निश्चीत रुप से आपका ये पांच अंकता प्रस्न जो है बन जाता है क्योंकि इन दोनों में से देगा तो आपको दोनों पता रहेगा या इन दोनों में से देता है तो आप ये बना सकते हैं या इन दोनों में से देगा तो या आप फर्स्ट वाले को बना सकते हैं तो इस प्रकार से इस चेप्टर में से हमेशा पांच अंकता प्रस्न पूछा गया है और यदि ये दोनों क्वेशन कर लेते हैं परिगद व्रित की रचना या फिर अंतह व्रित की रचना तो कन्फरम है आज को जो है इस में से इस चेप्टर में से पांच अंग पूरे में पूरे आपको मिल जाएंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे परिगद व्रित की रचना कैसे किया जाता है आईए देखते हैं एक प्रस्न लिया गया है, त्रिभूज ABC के परिगद व्रित या परिव्रित की रचना कीजिए, जिसमें AB बराबर 8 cm, BC बराबर 5 cm और और ABC बराबर 6 टंस है, रचना के पद भी लिखना है, तो इस टाइट के प्रस्न जब आते हैं, तो हम सबसे पहले एक रफ वर्क तयार करत हैं, मान लो, एक रफ वर्क मैं तयार करूं, यह जो है आपका, मान लो, त्रिभूज ABC है, तो इस कंडिशन में होगा क्या? AB बराबर 8 cm, यह अपना 8 cm रहेगा, BC 5 cm, मतलब यह नीचे वाली भूजा 5 cm, और कोण ABC, कोण ABC, यानि कोण बिंदू B पर जो है, जो कोण बनने वाला है, वो है साटंस, अधि इसको देख करके यह पता चल जाता है कि हमको कोण से भूजा को सबसे पहले खिचना होगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, BC भूजा को हम सबसे पहले खिचते हैं, तो यहाँ पर आपके वाल सीस का इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर BC बराबर 5 cm, इसकेल की साहता से आप खिच लीजिए, तो इसकेल की साहता से अगर हम खिचेंगे, तो यहाँ पर ऐसा सकेल को रख और सीस लेकर के पहला बिंदू 0 में और दूसरा बिंदू 5 में लगाएंगे, और दोनों को मिलाते हुए एक रेखा खन हम खिच देते हैं, और यह हो जाता है आपका AB, याने की AB बराबर 5 cm, अब यहाँ पर जो है, sorry, AB बराबर 5 cm नहीं है, BC बराबर 5 cm है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, BC, अब यहाँ बिंदू B पर साटन्स का कोण बनाना है, तो साटन्स का कोण बनाने के लिए हमारे पास दो तरीके होते हैं, एक तो आप चांबे की साहता से बिंदू B पर साटन्स का कोण बना या फिर दूसरा अप्सान यह होता है कि हम केवल प्रकार की साहता से जो है साटंस का कौन बनाएंगे तो मैं प्रकार की साहता से बना के बताता हूँ बिंदू B में प्रकार के नुकिले वाले भाग को रखी एक निस्चित चाप ले करके हम यहां पर ऐसा चाप काड़ देते ह यह चाप जो है रेखा खंड B C को काटना चाहिए यह कट गया और जिस बिंदू पर यह B C को काटा है वहीं पर फिर से नुकिले वाले को रख कर एक और चाप काड़ देते हैं तो यह दोनों जो है इस बिंदू पर प्रतिचित कर रहा है इस बिंदू को मिलाते हुए हम एक रेखा खंड खीच देते हैं जो कि आगे जाकर के भूजा A B बनने वाला है तो इनको मिलाते हुए हम यह ऐसा खीच दिये अब इसको कुछ भी आप नाम दे सकते हैं इधर 8 सेंटी मीटर चाहिए वो जो है अंदर तक चले जा रहा है तो यहां पर 8 सेंटी मीटर मतलब लगबग यहां चला जाएगा तो मैं इसको आगे बढ़ा देता हूँ आप थोड़ा सा इस पेस लेकर इसको बनाएंगे मैं इसको इसी में जो है जो मैं प्रस्न लिखाऊं उदर आगे चला गया है कोई दिक्कत नहीं है वैसे लेकिन आप थोड़ा सा उसको ध्यान रखेंगे यहां पर 8 में रखेंगे यहां पर 0 में और एक चाप काट देते हैं बिंदू B से ले करके तो यह यहां पर हमको मिलत है और यही बिंदू आपका बन जाता है कौन सा बिंदू A इसको आप X नाम दे दीजिए अब यह आपका AB हो गया 8 BC हो गया 5 अब यहां पर A और C को जो है आप मिला दीजिए यह बन गए आपका त्रीभूज ABC अब इसके बाद हमको परिगद ब्रित की रचना करना है तो परिगद ब्रित की रचना के लिए हम करेंगे क्या इसमें से कोई भी दो भूजा का हम खीच लेते हैं लंब सम्दी भाजक लंब सम्दी जख खीचना चाहते हैं तो उस कंडिशन में A C के आधा से अधिक यह हो गया लगभग आधा आधा से अधिक हमको फैला लेना है और A C के दोनों साइड AC के इधर भी और A C के उधर दो चाप काट लेते हैं जैसी कि यह चाप हो गया इधर एक चाप हो गया ठीक वैसे ही इसको हम A में रखेंगे और A में रख करके भी दो चाप आपको लेना है जो पूर्व चाप को कहीं न कहीं पर प्रतिछेल करना चाहिए यह देखिए इधर से ले करके यह चाप हमने दो चाप काटा और इधर C से ले करके भी हमने दो चाप काटा तो यह point और यह पाइंट यह दोनों को जो है हम इसकेल की सहता से मिला देंगे जब इसकेल की सहता से मिलाओगे तो जो भी प्राप्त होगा वही हमारा लंब समदी भाज़त कहलाता है तो ऐजे करके हम यहाँ पर जो है इन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए यह रेखा खान खीच दिये इसी प्रकार अगर हम BC का लंब सम्दिभाज़क खीचना चाहें तो इसमें भी वही करना पड़ेगा BC के आधा से अधिक हमको पैला लेना है यह लगभग आधा होगा यह आधा से हमको अधिक फैलाना है आधा से अधिक फैलाने के बाद एक चाप इधर और एक चाप जो है इस तरफ हमको काटना है अब इसको B में रख दीजिए B में रखने के बाद भी एक चाप उपर के तरफ और एक चाप नीची के तरफ काट देते हैं अब ये जो दोनों पॉइंट है ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट ये दोनों को भी हम स्केल की सहयता से मिला देते हैं और ये दोनों लंब सम्दिभाजा एक दूसरे को कहीं पर काटेंगे फिलाल देखें तो नहीं काट रहे हैं कोई दिख करते हैं इसको आप आगे बढ़ा दीजी तो ये जो पॉइंट हमको मिला दोनों लंब सम्दिभाजा के एक दूसरे को काट रहे हैं इसको हम नाम दे दे ले ले या फिर O C को त्रिज्या ले ले और तीनों को मिलाते हुए एक ब्रित की रचना कर दें जो तीनों भी नों से हो करके घुजरेगा यहाँ पर जो है मेरा प्रकार थोड़ा सगड़बर है इसलिए यह पॉइंट थोड़ा आगे निकल गया है एक्चल में यह एकजेक्ट वहीं पर जो है आना चीए तो इस प्रकार से एक आइडिया के लिए मैं बता रहता आपको कि यह आपका परीगत ब्रित जो है बन जाता ह तो इस प्रकार से आप परीगत ब्रित की रचना कर सकते हैं तो यह हाँ परीगत ब्रित की रचना इसमें जो है हमको रचना के पद भी लिखना होता है जब रचना के पद लिखेंगे तो सबसे पहले हमको क्या लिखना पड़ेगा सर्वरथम बीसी बराबर लिख देंगे स स्केल की साहता से बीसी बराबर पांच सेंटिमीटर का रेखा खन खिचा यह पहला नंबर होगा दूसरा क्या लिखेंगे बिंदु बी पर प्रकार की साहता से साथ अंस का ओड़ बनाएगा तीसरे नंबर में हम यहाँ पर लिखेंगे बिंदु बी को केंद्रमान कर तथा आठ सेंटिमीटर तरिज्या लेकर एक चाप काटा जो कि बी एक्स को बिंदु ए पर प्रतिज्चेत करता है बिंदु ए को सी से मिलाया इस प्रकार तरिभूज ए बी सी प्राप्त हुआ अगला जो हम क्रम डालेंगे वहाँ पर लिखेंगे प्रकार की साहता से AC का लंब सम्दिभाजक खीचा अगला प्रकार की साहता से BC का लंब सम्दिभाजक खीचा दोनों लंब सम्दिभाजक एक दूसरे को बिंदु उपर प्रतिज्चेत करते हैं अब बिंदु O को केंद करता है इस प्रकार अभिष्ठ परिगत्वरित हमें प्राप्त हुआ ऐसा जो है आपको लिखना है तो यह हो गया आपका परिगत्वरित की रचना तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो